आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, PHYSICS और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
हेलो स्टूडेंट, इस क्वेश्चन में अपने क्या गिवन है कि हमारे पास एक लूप है PQR जिसमें जो करंट फ्लो हो रही है उसकी वैल्यू अपने को यहाँ पे गिवन है I equal to two ampere और जो मेरे पास फिगर है उसका लूप है यहाँ पे अपने को गिवन है। अब बोला ये यूनिफॉर्म Magnetic Field है बी जिसकी वैल्यू मेरे पास यहाँ पे टू टेस्ला है, उसको क्या कर रखा है, ये जो मेरे पास जिस प्लेन मेरे पास क्या है ये स्ट्रक्चर है, मेरे पास ये लूप है, उसी प्लेन के पैरेलल में क्या कर रखा है मैग्नेटिक जो फील्ड है उसको यहाँ पे अप्लाई कर रखा है। तो बोला कि जो magnetic torque होगा इस लूप पे वो कितना लगेगा, ये अपने को इस क्वेश्चन में फाइंड आउट करना है। तो इस क्वेश्चन को अपने यहाँ पे सोल्व करना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैं क्या करता हूँ, इसका जो मैग्नेटिक डाइपोल मोमेंट निकाल लेता हूँ, मैग्नेटिक डाइपोल मोमेंट, तो उसकी वैल्यू क्या जाएगी, उसकी वैल्यू मेरे पास आ जाएगी यहाँ पे, वो आएगा M vector is equal to, वो क्या होता है यहाँ पे होता है आई इंटू ए वेक्टर, ठीक है। या मैं इसका अगर मैग्नीट्यूड निकालूं सबसे पहले तो मेरे पास क्या आएगा, इसका मैग्नीट्यूड अगर मैं बात करूं ओनली मैग्नीट्यूड की, वो आ जाएगा करंट आई इंटू इसका एरिया का मॉडुलस। तो करंट आई कितना फ्लो हो रहा है इसमें से, उसके लिए अपने यहाँ पे गिवन है टू एम्पियर। और इसके बाद में अगर हमें क्या फाइंड आउट करना है अपने को, इसका एरिया, तो एरिया क्या मेरे पास यहाँ पे एक ट्रायंगल है, तो इसका जो एरिया आ जाएगा ए, वो आ जाएगा half of base into height, ये आएगा एरिया। मेरे पास यहाँ से वैल्यू क्या हो जाएगी, हो जाएगी हाफ ऑफ, इसका बेस कितना है टू मीटर है, हाइट कितनी है टू मीटर है, तो एरिया कितना जाएगा यहाँ से टू से टू कैंसिल हो जाएगा, जाएगा टू मीटर स्क्वायर आ जाएगा एरिया इसका, ठीक है। मेरे पास यहाँ पे जो एम आएगा उसकी वैल्यू क्या जाएगी, यहाँ पे मैग्नीट्यूड आएगा वो आ जाएगा यहाँ पे आई इंटू ए, तो टू इंटू टू कितना आएगा four ampere into metre square, ठीक है। ये मेरे पास आ गया। अगर इसकी मैं डायरेक्शन देखनी चाहूँ कि कौन सी डायरेक्शन है, तो उसके लिए मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे जो अपना यहाँ पे एक्सिस सिस्टम उसको डिफाइन कर देता हूँ। तो मान लो जो एक्सिस सिस्टम कुछ इस प्रकार से ऐसा एक्सिस सिस्टम है यहाँ पे, ये अपना यहाँ पे एक्सिस सिस्टम है यहाँ पे डिफाइन कर दिया है। इसको मैं बोल रहा हूँ इधर की तरफ पॉजिटिव एक्स एक्सिस है, इधर पॉजिटिव वाई एक्सिस है, तो प्लेन के बाहर क्या होगा पॉजिटिव जेड एक्सिस। अब अपने को पता है कि जो इसको मैंने मान लिया कि जो स्ट्रक्चर है बस किस प्लेन में रखी गई है, एक्स वाई प्लेन में, ठीक है। तो क्या होगा, इसका जो एरिया वेक्टर क्या होगा, इसकी क्या होगा, इसके जो प्लेन है उसके परपेंडिकुलर में होगा, तो आइदर या तो प्लस जेड हो सकता है या उससे माइनस जेड हो सकता है। लेकिन अगर मैं करंट की डायरेक्शन में अपनी उंगलियों को कर्ल करूँ तो मेरे पास जो अंगूठा है उसकी डायरेक्शन क्या जाएगी, अंदर की तरफ जाएगी, तो मतलब क्या हो जाएगा, जो एरिया वेक्टर है वो क्या होगा मेरे पास यहाँ पे माइनस जेड डायरेक्शन में होगा, तो यहाँ क्या आ जाएगा इसकी वैल्यू माइनस के कैप। तो अगर मैं इसका वेक्टर फॉर्म में लिखूँ तो मेरे पास क्या जाएगा, जो एम वेक्टर आएगा वो आ जाएगा Four into minus K K ठीक है एम्पियर इंटू मीटर स्क्वायर ये आ गया हमारे यहाँ पे। अब अपने को क्या निकालना है, इसके ऊपर जो टॉर्क लग रहा है वो निकालना है। तो जो टॉर्क है उसके वैल्यू को अपने यहाँ पे फाइंड आउट करना है। तो जो टॉर्क है उसकी वैल्यू मेरे पास क्या होती है, जो टॉर्क होता है इसके ऊपर अप्लाइड होता है टॉर्क, उसकी वैल्यू मेरे पास आती होती है एम क्रॉस बी वेक्टर। अब बी वेक्टर की मेरे पास क्या डायरेक्शन हो जाएगी, अपने को बी की वैल्यू अपने को गिवन है टू टेस्ला, बी कितना गिवन अपने को यहाँ पे, बी गिवन है टू टेस्ला। इसको वेक्टर फॉर्म में लिखूंगा क्या जाएगा, बी वेक्टर आएगा हो जाएगा टू, डायरेक्शन क्या हो जाएगी यहाँ पे, या डायरेक्शन कौन सी होगी, पॉजिटिव जेड एक्सिस की डायरेक्शन में होगी, तो आएगी टू जे कैप, ठीक है। तो यहाँ मेरे पास क्या जाएगा, अगर टाउ की वैल्यू मेरे को फाइंड आउट करनी तो क्या जाएगा, वो हो जाएगा एम हो जाएगा, वो क्या जाएगा फोर इंटू माइनस, ये जाएगा अपने पास यहाँ पे four into minus K cap minus K cap, ये जाएगा क्रॉस टू जे कैप, मेरे पास क्या जाएगा, आ जाएगा minus eight of K cross J cap. तो अगर मैं देखूँ अपने पास जो क्रॉस मल्टीप्लाई होता है वो तो आई कैप जे कैप और के कैप, ये क्या चलता है साइक्लिक फॉर्म में चलता है ऐसे। अब मेरे पास क्या हो जाएगा, के क्रॉस जे देखना है तो अपने पता है जो जे क्रॉस के क्या होता है, आई के इक्वल होता है के क्रॉस जे क्या हो जाएगा, जो के क्रॉस जे आएगा वो क्या हो जाएगा माइनस आई के इक्वल हो जाएगा। तो क्या हो जाएगा यहाँ पे, क्या आ जाएगा tau is equal to minus eight into क्या आएगा यहाँ पे माइनस आई कैप। तो मेरे पास क्या जाएगा यहाँ पे, ये आ जाएगा एट आई कैप। यहाँ क्वेश्चन में अपने को जस्ट मैग्नीट्यूड पूछा है तो मैग्नीट्यूड क्या आ जाएगा, ओनली मैग्नीट्यूड आएगा उसके लिए जाएगी एट न्यूटन पर न्यूटन इंटू मीटर, ठीक है। ये मेरे पास आएगी न्यूटन इंटू मीटर, वह जो टॉर्क इस पर अप्लाई होगा उसकी वैल्यू जाएगी लूप पे। तो अगर यहाँ पे अपन ऑप्शन चेक करेंगे कौन सा ऑप्शन अपना करेक्ट है यहाँ पे, तो जो ऑप्शन अपना बी हो जाएगा उस क्वेश्चन का अपना करेक्ट आंसर हो जाएगा। Thank you students.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।